Hello everyone, myself Kashi. Dear student, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बिहार एसएससी के प्रीवियस ईयर में, चाहे वो टेन प्लस टू हो सर या फिर ग्रेजुएट लेवल हो, उसमें सर जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे वो सारे क्वेश्चन सर हम लोग पार्ट वाइज डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो एक बार प्लेलिस्ट चेक कर लेंगे सर, कई सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा दिया गया है, चाहे सभी सब्जेक्ट के सर, मैथ हो, रीजनिंग हो या जीके या फिर साइंस हो। ठीक है, तो एक बार आप प्लेलिस्ट चेक कर लेंगे, then after इस वीडियो को आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो लेक्चर में सर हम लोग पचहत्तर क्वेश्चन जीके एंड साइंस के करने वाले हैं। इसके जस्ट बाद जो वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा उसमें सर मैथ और रीजनिंग के जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको डिस्कशन के साथ आपको विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा, तो उसे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए सर सीधे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन पे। और हाँ, इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो लिंक आपको कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम का, तो वहाँ से ज्वाइन करके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए सर, तो विदाउट टाइम वेस्ट किए सीधे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे। पहला नंबर क्वेश्चन आप यहाँ जैसे यहाँ पे देख पा रहे होंगे, थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं सर। ठीक है, तो पहला नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है कि वह भारतीय टेनिस खिलाड़ी जो फिल्म निर्माण हेतु हॉलीवुड से जुड़े हुए हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, अशोक अमृतराज। ठीक है, अशोक अमृतराज इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सर कि राज्य नीति का निम्न में से कौन सा एक दिशा निर्देशक सिद्धांत महात्मा गांधी के दर्शन से जुड़ा हुआ है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ग्राम पंचायतों की स्थापना। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है निम्न में से, just a second sir, question number next है कि निम्न में से किस क्षेत्र में वर्ष दो हज़ार पाँच में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने उल्लेखनीय उन्नति की? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर के यूरेनियम प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन का पुनर्साधनीकरण। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लास्ट में सर कमेंट बॉक्स में आपको अपना स्कोर बताना है। ठीक है, सेवेंटी फाइव में आप कितना ट्रू और कितना फॉल्स कर रहे हैं। ठीक है, बढ़ते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। राजा राम मोहन राय के संस राजा राम मोहन राय संस्थापक थे, तो राजा राम मोहन राय संस्थापक थे सर ब्रह्म समाज के। ठीक है, आर्य समाज की संस्थापक की बात करें सर तो दयानंद सरस्वती हो जाएगा। रामकृष्ण मिशन की बात करें तो सर स्वामी विवेकानंद हो जाएगा। और प्रार्थना प्रार्थना समाज सर आत्माराम पांडुरंग। ठीक है, तो I hope आप सम, आ, को ये सब इजी क्वेश्चन है, तो I hope ये पता होना चाहिए, because one of the most important topic है ये सब किसी भी वन डे एग्जाम के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है कि श्री एच आर भारद्वाज राज्यपाल हैं, तो according to previous year sir option A इसका राइट आंसर हो जाएगा, कर्नाटक। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सर कि निम्न में से कौन सा आयोग सर्वप्रथम भारत के संविधान की किसी धारा के अंतर्गत किसी निश्चित प्रावधान के अनुपालन में स्थापित किया गया है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चुनाव आयोग। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है सर कि सम्राट अशोक, ठीक है, सम्राट अशोक महान जिसने चालीस वर्षों तक भारत में राज किया, की राजधानी उस समय का नाम क्या था? तो पाटलिपुत्र, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सर कि चीनी तीर्थयात्री हेनसोंग ने भारत का भ्रमण किया। ठीक है, चीनी तीर्थयात्री हेनसोंग ने भारत का भ्रमण किया, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हर्षवर्धन के शासनकाल में। ठीक है, हेनसोंग हर्षवर्धन के शासनकाल में, ऐसे इसको रिलेट करके आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रीय फल क्या है सर, तो आम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। ठीक है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में है, ये सही है सर। गोदावरी नदी का उद्गम महाराष्ट्र में है, ये भी क्या है, सही है। नेक्स्ट है कावेरी नदी का उद्गम आंध्र प्रदेश में नहीं है, यही सर गलत है और सत्य है, यानी कि सत्य नहीं है मीन्स क्या, असत्य है। नेक्स्ट है कि ताप्ती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में है, तो ये सही है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कावेरी नदी का उद्गम आंध्र प्रदेश में नहीं है। नेक्स्ट है कि श्री कुमार बनर्जी निम्न में से किससे संबंधित है, तो श्री कुमार बनर्जी किससे संबंधित है, तो ये हो जाएगा sir option number D, A और बी दोनों, परमाणु ऊर्जा आयोग एंड भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, तो ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों से रिलेटेड हैं श्री कुमार बनर्जी। ठीक है, बढ़ते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में ईस्वी में किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में ब्रिटिश शासन से पूर्व स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, क्या हो जाएगा सर, पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है यहाँ पे कि प्राचीन नगर तक्षशिला निम्न में से किनके बीच स्थित है। ठीक है, तो प्राचीन नगर तक्षशिला निम्न में से किनके बीच स्थित है, तो थर्टीन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सर सिंधु तथा झेलम। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है भारत तथा चीन के बीच, ठीक है, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है, तो ये है सर आपका मैक मोहन रेखा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मैक मोहन रेखा, यही same question sir as it is सड़सठवीं B P S C के री एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो कई सारे प्रीवियस ईयर सर एग्जाम के क्वेश्चन सर किसी भी वन डे एग्जाम में सर बिहार के किसी भी, चाहे बिहार एस आई हो, बी पी एस सी हो, सड़सठवीं या फिर जो भी हो सर, कहने का मीन्स यह है कि बिहार का कोई भी एग्जाम है तो उसमें प्रीवियस ईयर के question sir as it is आपको पाँच छः क्वेश्चन मिलेगा। इसी प्रीवियस ईयर में सर आपको दो तीन क्वेश्चन हम दिखाएंगे, एक तो ये हो गया, इसके जस्ट बाद और जब क्वेश्चन आएगा तो वो हम दिखाएंगे सर, आपको बताएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे कि उस राज्य का नाम बताइए जहाँ से भारत के प्रथम राष्ट्रपति चुने गए हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा बिहार, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सर कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में निम्न में से किससे एक मित्र द्वारा धोखा मिला और ब्रिटिश द्वारा पकड़ा गया तथा मार दिया गया, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर तात्या टोपे। ठीक है, नेक्स्ट है कि सतलज नदी का उद्गम है, तो सतलज नदी का उद्गम सर चीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि वृंदावन गार्डन स्थित है, तो वृंदावन गार्डन स्थित है सर मैसूर में, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा विद्रोह बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ के द्वारा प्रसिद्ध हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है सर सन्यासी विद्रोह। क्या है सर, सन्यासी विद्रोह है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, भाखरा नांगल बांध स्थित है। ठीक है, तो भाखरा नांगल बांध स्थित है सर, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सतलज नदी के तट पर। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे कि नाइनटीन फोर्टी सिक्स ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस विभाग के मंत्री थे? ठीक है, तो खाद्य एवं कृषि मंत्री। ये जो सड़सठवीं बी पी एस सी के सर री एग्जाम से पहले जो सड़सठवीं बी पी एस सी का एग्जाम हुआ था, इसमें ये क्वेश्चन एज it is आपको मिल जाएगा अगर आप प्रीवियस ईयर देखे होंगे तो। ठीक है, तो ये दो question sir as it is आपको मिल गया जो कि बिहार एस एस सी में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, इसका सी आंसर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कोलंबो से अल्मोड़ा तक, ठीक है, कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान निम्न में से किसके अनुभवों पर आधारित है? ठीक है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा सर स्वामी विवेकानंद। कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान निम्न में से किसके अनुभवों पर आधारित है? तो स्वामी विवेकानंद। ठीक है, नेक्स्ट है कि लव शब्द निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सर टेनिस। ठीक है, लव शब्द किस खेल से संबंधित है? तो टेनिस से संबंधित है। नेक्स्ट है सर यहाँ पे कि केंद्रीय जल केंद्रीय जल एवं विद्युत शोध केंद्र कहाँ स्थित है? केंद्रीय जल एवं विद्युत शोध केंद्र कहाँ स्थित है? तो खड़गवासला हो जाएगा सर, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं, तो भारत में श्वेत क्रांति के जनक option number A doctor Verghese Kurien. ठीक है, नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा एक हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगूबाई हंगल एक हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सर कि उस राज्य का नाम बताइए, उस राज्य का नाम बताइए जहां से अधिकतम संख्या में केंद्रीय रेलवे मंत्री बने हैं, तो ये भी सर बिहार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि निम्न में से किन देशों के समूह से भूमध्य रेखा गुजरती है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर कोलंबिया, केन्या तथा इंडोनेशिया। ठीक है, नेक्स्ट है कि दुनिया का नवीनतम देश है, दुनिया का नवीनतम देश according to previous year sir दक्षिणी सूडान गणतंत्र, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए सर प्रीवियस ईयर कराने का बिल्कुल भी ये मकसद नहीं है कि एज it is question आपको वहाँ पे आना है। ठीक है, इससे जस्ट पहले सर एक वीडियो प्रोवाइड करवाया गया था जिसमें सिलेबस वगैरह बताया गया था सर कि लास्ट फिफ्टी डेज में आप कैसे अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच सकते हैं। तो अगर वो वीडियो अभी तक आप नहीं देखे हैं सर तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। अदरवाइज आप चैनल पर जाके उसको इस वीडियो को देख सकते हैं। Then after sir previous year करेंगे, उसके बाद सर जो भी आप अभी तक बुक पढ़ रहे हैं, चाहे वो लुसेंट हो, घटना चक्र हो, जो भी सर जो भी पब्लिकेशन का बुक शुरू से पढ़ते आ रहे हैं उसको रिवाइज करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है सर, सिलेबस को देखना है। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको क्या करना है सर, जिस भी बुक को फॉलो कर रहे हैं उसको उसके उस टॉपिक को फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना होगा, कंप्लीट करना होगा। Then after previous year में सर जो जो टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं उस टॉपिक को कंप्लीट करना होगा। और then after sir क्या कर सकते हैं सर, आप जो भी रैंडमली पढ़ रहे हैं आज से उसको रिवाइज करना होगा लास्ट टाइम में। ठीक है, तो वो वीडियो अगर आप नहीं देखें अभी तक तो उसको देख सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है कि विश्व आर्थिक फोरम की वार्षिक बैठक का स्थल दावोस कहाँ पर स्थित है? तो Davos sir option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, दावोस क्या हो जाएगा सर, स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नमेंट संस्थान, राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नमेंट संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय गवर्नमेंट संस्थान कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सर हैदराबाद में। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे कि इच्छा मृत्यु को कान, कानूनी रूप देने वाला पहला देश निम्न में से कौन सा है? तो इच्छा मृत्यु को कानूनी रूप देने वाला पहला देश सर आपका नीदरलैंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? तो बांग्लादेश सर आसियान का नहीं है, बेसिकली सार्क का है, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आसियान में सर टोटल दस कंट्री है, अगर आप नाम सुनना चाहें तो सुन सकते हैं। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं सर कि आ, इसका sorry just second sir, ASEAN की जो स्थापना की बात करें सर तो आठ अगस्त, ठीक है, आठ अगस्त जो है सो नाइनटीन सिक्सटी सेवन को हुआ, जिसका मुख्यालय की बात करें सर तो जकार्ता में है। ठीक है, और आसियान की फुल फॉर्म की बात करें सर तो association of South East Asian nation हो जाता है। ठीक है, इसमें टोटल दस सदस्य हैं, जिसमें पहला हो जाएगा Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei तथा फिलीपींस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आसियान का सदस्य देश नहीं है according to previous year sir. ठीक है, नेक्स्ट है कि कलहन द्वारा रचित राजतरंगिणी है। तो कलहन द्वारा सर पुस्तक से one of the most important topic sir book and author को हम कह सकते हैं सर। इससे प्रीवियस ईयर को, इससे पहले के शिफ्ट अगर करवाए थे सर, उसमें सी जी एल वन या टू में जो पूछा गया क्वेश्चन था उसमें सर आपको बुक एंड ऑथर से सर चार क्वेश्चन पूछे गए थे। तो one of the most important topic हो जाता है सर बुक एंड ऑथर, जहाँ से क्वेश्चन आना फिक्स है सर। ठीक है, तो इसे फर्स्ट ऑफ ऑल आप कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे है कलहन द्वारा रचित राजतरंगिणी है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर, कश्मीर का इतिहास। ठीक है, नेक्स्ट है कि न्यूनतम साक्षरता वाला प्रदेश है, तो अपना Bihar sir, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया, तो बाईस जुलाई नाइनटीन फोर्टी सेवन को, बाईस जुलाई nineteen forty seven, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है सर कि हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, तो हड़प्पा सभ्यता संबंधित है सर कांस्य युग से, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है सिखों के दसवें गुरु, ठीक है सर, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर आपका पटना में। ठीक है, क्या हो जाएगा सर, पटना में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट है कि विंग्स ऑफ फायर का लेखक कौन है? देखिए सर इस सीट में भी देख सकते हैं सर दो पुस्तक आ गया। विंग्स ऑफ फायर के लेखक क्या हो जाएंगे सर, तो A P J Abdul Kalam, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष कौन है? तो वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष सर हो जाएंगे आपके भारत के प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। वर्ष दो हज़ार चौदह के राष्ट्रमंडल खेल निम्न में से किस देश में, ठीक है, आयोजित किए गए? बेसिकली प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग कह सकते हैं सर स्कॉटलैंड में किए गए, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब जो ये राष्ट्रमंडल खेल है ना सर, ये आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी का ट्वेंटी वन को आ, का देख के जाना है, because ये राष्ट्रमंडल से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो इसके अकॉर्डिंग आप उसको आ, तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे कि वैश्विक तापमान के बढ़ने की समस्या से निपटने के लिए अपने लोगों पे कार्बन कर लगाए जाने का प्रस्ताव करने वाला विश्व का पहला देश निम्न में से कौन बना है? ठीक है, तो तैंतालीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सर न्यूजीलैंड। ठीक है, न्यूजीलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पूर्ण क्रांति का आह्वान किया गया था, तो Jayaprakash Narayan, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ओलंपिक खेल में, ठीक है, ओलंपिक खेलों में किस खेल के लिए बाल बराकर कप प्रदान किया जाता है? ठीक है, ओलंपिक खेल में किस खेल के लिए बाल बराकर कप प्रदान किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर मुक्केबाजी से। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे कि निम्न में से कौन एक टेनिस खिलाड़ी है? निम्न में कौन एक टेनिस खिलाड़ी है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, टेनिस खिलाड़ी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मैगिनॉट रेखा, देखिए सर यहाँ से पूछा गया फिर क्वेश्चन कि मैगिनॉट रेखा किन दो देश के मध्य, देखिए सर विविध जो है बेसिकली मिसलेनियस, उससे लगभग sir twelve to fifteen question पूछे जा रहे हैं सर। ठीक है, तो लुसेंट के जो पीछे में सर विविध या मिसलेनियस दिया है तो उसे भी सर आप बढ़िया से कंप्लीट कर लेंगे, ताकि ten to fifteen question at least क्या होगा सर आपका वहाँ से पूछने की प्रोबेबिलिटी है। हो सकता है सर दो चार क्वेश्चन बुक से बाहर हो, बट आपको मिनिमम अगर टेन भी मिल जाते हैं सर तो वो सफिशियंट है आपके सिलेक्शन के लिए। ठीक है, तो मैगिनेट रेखा किन देश के मध्य स्थित है? तो ये हो जाएगा France and Germany, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसा प्रथम इंजीनियरी स्नातक जो किसी राज्य किसी राज्य का दो बार मुख्यमंत्री रहा हो संबंधित है बिहार से। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय गान पहली बार, ठीक है, भारतीय राष्ट्रगान पहली बार गाया गया तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नीचे दिए गए प्रमुख घटनाओं की सही तिथि क्रम क्या है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब sorry my mistake, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हो जाएगा सर बांग्लादेश का बनना नाइनटीन, ठीक है, सेवेंटी वन में भी, सॉरी उस टाइम तो युद्ध हुआ था। ठीक है, तो बांग्लादेश का बनना, then after हो जाएगा सर फोर पोखरण परीक्षण। ठीक है, उसके बाद हो जाएगा सर थ्री सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बना, then after हो जाएगा sir S L V three launch हुआ। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए के अकॉर्डिंग राइट आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसका अगर आपको डेट पता है सर तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे fifty one fifty one sir math से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसके जस्ट बाद जो वीडियो प्रोवाइड होगा सर उसमें रीजनिंग और मैथ को हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। ठीक है, तो अभी इसको स्किप करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ से सर साइंस के क्वेश्चन से स्टार्ट होते हैं, तो ध्यान से देखिएगा because science थोड़ा समझना होगा सर आपको, है या नहीं है सर। साइंस को अगर आप ये चाहेंगे सर रट के हम सिलेक्शन ले लें आज के डेट में, पहले था कि आप रट के ले सकते थे सर, बट आज के डेट में अगर चाहिएगा कि साइंस को हम रट करके चले जाएँ और एग्जाम में सर तोड़ फोड़ दे, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला जब तक आप साइंस को समझिएगा नहीं, है या नहीं है। ग्रुप डी सर सबसे लो लेवल का एग्जाम है ना सर, उसमें ऐसा साइंस क्वेश्चन पूछा गया है सर कि बड़े बड़े का क्या होता है सर, पसीना छूट जाता है, है या नहीं है। तो साइंस को समझना ज़रूरी होगा बेसिकली सर, रटना ज़रूरी नहीं होगा, क्योंकि आप रटेंगे ना तो ग्रुप डी का साइंस सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो फिर सर ये ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम है, ठीक है। और आप सोच रहे होंगे सर इसमें न्यूमेरिकल से नहीं पूछेंगे ग्रुप डी के तरह, तो आपको बता दें सर टेन प्लस टू का जो एग्जाम हुआ था सर उसमें न्यूमेरिकल भी थे, ठीक है। टेन प्लस टू का जो इंटर लेवल का जो एग्जाम हुआ था बिहार एस एस सी का ही, उसमें सर न्यूमेरिकल भी थे। तो इस बार भी प्रोबेबिलिटी बनता है, because sir competition tough है, नाइन लाख के एबव जो है सो क्या सर फॉर्म फिल किया गया और सीट कितना है सर ट्वेंटी टू हंड्रेड, ठीक है, बाईस सौ के नियर अबाउट है सीट, ठीक है। तो कंपटीशन तो है, है ही, तो कंपटीशन है है इसके लिए क्या करना होगा सर, क्वेश्चन कटअप ज़्यादा जाएगा, कटअप ज़्यादा जाएगा, क्वेश्चन इजी पूछेगा तो क्वेश्चन हार्ड पूछेगा तो कटअप कम जाएगा, है या नहीं है। तो आपको बेसिकली साइंस समझना होगा, ठीक है। तो ये सब डिस्कशन जो है सर हम लोग अपने प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं, तो वहाँ उसको first of all last fifty days का जो स्ट्रेटजी है उस वीडियो को आप देख सकते हैं, ठीक है। आइए सर बढ़ते हैं question number science fifty two पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है यहाँ पे कि मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा सर, राइट आंसर हो जाएगा, वास्तविक और उल्टा। एक चीज़ याद रखिएगा सर, वास्तविक प्रतिबिंब यानी कि रियल इमेज जो है सो हमेशा उल्टा होगा, ठीक है, और काल्पनिक जो है वो हमेशा क्या होगा सर, सीधा होगा। Because काल्पनिक क्या होगा सर, हमेशा सीधा होगा, इस बात को याद रखिएगा। बट यहाँ पे जो है मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो क्या होता है सर, वास्तविक यानी कि रियल और उल्टा होता है। Because real क्या होगा, हमेशा उल्टा होगा, काल्पनिक हमेशा सीधा होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जब प्रकाश की तरंगे वायु से कांच में होकर, देखिए सर आपको पता होगा कि जब प्रकाश की तरंगे वायु से कांच में, अब वायु आपको पता है सर रेयर मीडियम है, ठीक है। रेयर मीडियम अगर आप इसका हिंदी जानते होंगे तो सघन विरल होता है बेसिकली, ठीक है। तो रेयर हो जाएगा आपका सर विरल, रेयर क्या हो जाता है सर, रेयर मीडियम को हम लोग विरल कहते हैं और डेंसर मीडियम को हम लोग सघन के नाम से जानते हैं, ठीक है, सघन के माध्यम से, सघन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सर कह रहा है कि वायु क्या हो जाएगा सर आपको रेयर मीडियम हो जाएगा, मीन्स विरल माध्यम हो जाएगा, और कांच हो जाएगा सर आपका सघन माध्यम। तो जब वायु से कांच में सर प्रकाश की लाइट जाती है ना सर, अगर आप वायु से अगर सर कांच में जाती है, कहने का मीन्स यह है रेयर से डेंसर में जाती है, तो क्या होता है सर उसका स्पीड कम हो जाता है, क्योंकि हम जानते हैं सर कि प्रकाश का जो स्पीड है वो वायु या निर्वात में क्या होता है सर सबसे ज़्यादा होता है, और वायु से अगर कांच में जाएगा तो क्या होगा, उसका स्पीड कम होगा, और जब उसका स्पीड कम होगा तो वो क्या होता है सर अभिलंब के ओर झुक जाता है। स्पीड कम होगा तो झुक जाएगा, और स्पीड ज़्यादा होगा तो क्या होगा सर अभिलंब से दूर जाएगा, है कि नहीं है। ये दूसरा क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन बन पाता है। बट यहाँ पे है कि वायु से कांच से यानी कि रेयर से डेंसर में जाता है, वायु से कांच में जाता है, तो क्या प्रतिवर्त प्रभावित होंगे, ठीक है। तो देखिए एक बात इसमें याद रखिएगा सर, फ्रीक्वेंसी या आवृत्ति जो है ना वो चेंज नहीं होता है। फ्रीक्वेंसी रेयर से डेंसर में जाइए या फिर डेंसर से रेयर में आइए, फ्रीक्वेंसी या आवृत्ति कभी भी चेंज नहीं होगा। तो चेंज क्या होगा सर आपका, देखिए आवृत्ति इसमें भी है तो ये भी चेंज नहीं होगा, आवृत्ति इसमें भी है तो ये भी नहीं होगा, इसमें भी आवृत्ति है तो ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केवल तरंग दैर्ध्य तथा वेग क्या होता है सर, चेंज होता है जब आप वायु से कांच में जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे मैथ के हैं तो इसके जस्ट बाद देख लेंगे सर हम लोग। नेक्स्ट है देखिए ये question sir as it is अभी सड़सठवीं बी पी एस सी का जो री एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया है कि प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है, तो मीथेन ऑप्शन नंबर ए, अगर आप देखे होंगे तो आपको पता होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि निम्न में से कौन सा भारी पिंड सायंकाल या रात्रि में आकाश में सबसे अधिक चमकता है, तो चमकीला ग्रह पता ही सर शुक्र को कहते हैं हम लोग, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ये समझिएगा sir one of the most important question है। यहाँ पे कह रहा है यदि एक पेंडुलम से दो सॉरी एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाए तो घड़ी क्या होगी सर। बेसिकली देखिए आपको एक फॉर्मूला पता होगा, टी बराबर होता है सर टू पाई, टी बराबर होता है two pi root under L by G, ये फॉर्मूला होता है। और आपको ये भी पता होगा सर कि अगर आपका मास यहाँ पे टेन न्यूटन है, सॉरी सिक्सटी न्यूटन है, तो वहाँ पे जो है सो क्या हो जाएगा सर आपका वन बाई सिक्स हो जाता है, वहाँ पे टेन न्यूटन होगा, वन बाई सिक्स हो जाता है। उसी प्रकार सर अगर यहाँ पे acceleration due to gravity g है तो ये मून पे क्या हो जाएगा सर जी बाई सिक्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा जी बाई सिक्स हो जाता है, ठीक है। यानी कि जी का वैल्यू मून पे जाने से क्या होता है घट जाता है, और जब मून पे आप जाएंगे तो जी का वैल्यू अगर घट जाएगा तो आप देख रहे हैं ये सर ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है मीन्स ये घट जाता है तो ये जो टाइम पीरियड है वो क्या होगा बढ़ जाएगा। टाइम पीरियड अब अगर सर बढ़ जाएगा, आवर्तकाल अगर सर बढ़ जाएगा तो इसका मतलब क्या होगा घड़ी जो है वो सुस्त हो जाएगा। टाइम पीरियड बढ़ेगा तो घड़ी सुस्त होगा और टाइम पीरियड घटेगा तो घड़ी फास्ट हो जाएगा, तो इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो टाइम पीरियड यहाँ पे बढ़ेगा तो टाइम पीरियड अगर यहाँ पे बढ़ेगा because जी यहाँ पे घट रहा है तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है यानी कि व्युत्क्रमानुपाती है, तो टाइम क्या होगा सर टाइम पीरियड बढ़ेगा बट घड़ी क्या होगा सर सुस्त हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है सर कि एक पिंड कुल दूरी का आधा भाग वेग we one से यात्रा करता है, शेष आधा भाग we to से यात्रा करता है, तो उस पिंड का औसत वेग, औसत वेग सर आप मैथ में पढ़े होंगे, एवरेज स्पीड क्या होता है सर टू एक्स वाई, अगर एक्स स्पीड से जाता है और वाई से आता है तो क्या होता है सर टू एक्स वाई बट्टे में क्या होता है सर एक्स प्लस वाई, यही तो होता है। तो उसी प्रकार यहाँ भी क्या होगा sir two V one V two upon में क्या होगा sir V one plus V two, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे कि समुद्रीय शीतल पवन बहती है, समुद्रीय शीतल पवन बहती है सर दिन में समुद्र से भूमि की ओर, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है, ठीक है। क्यों किया जाता है सर, क्योंकि एक्स किरणें, ठीक है, एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य तथा क्रिस्टल के अंतर परमाणुक की दूरी परिणाम कोटि समान होती है, जिस कारण ऐसा किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ क्या है, मोबाइल सिम कार्ड में सर सिम का अर्थ क्या है, तो ये हो जाएगा subscriber identity module, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सीमेंट के ग्राइंडिंग प्रक्रम के अंतर्गत क्लिकर चूर्ण में जिप्सम मिलाने का उद्देश्य क्या है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सर, सेटिंग की दर को त्वरित करना, एसिलरेट करना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट सर मैथ के क्वेश्चन हैं, तो इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख रहे होंगे। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा बर्ड फ्लू वायरस है जिसे एवियन फ्लू वायरस के नाम से भी हम लोग जानते हैं? तो ये हो जाएगा H five N one, H five N one, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है सर, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सर यहाँ पे कि एस्बेस्टस के कारण होने वाले प्रमुख रोग हैं। तो एस्बेस्टस के कारण होने वाले प्रमुख रोग ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सर, मेसोथेलियोमा। ठीक है, नेक्स्ट है कि वायु का वेग संबंधित है। ठीक है, तो वायु का वेग जो संबंधित है वो किससे संबंधित है? ठीक है सर, तो वायु का वेग संबंधित है आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, दाब प्रणवता से। ठीक है, दाब प्रणवता से, ठीक है, प्रेशर ग्रेडियंट जिसको बोलते हैं, तो वायु का वेग संबंधित है दाब प्रणवता से, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विटामिन ए के कमी के कारण होता है। ठीक है, तो विटामिन ए के कमी के कारण जो रोग होता है सर वो होता है sir night blindness, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पौधे में क्लोरोफिल बनाने के लिए कौन सा तत्व सहायक होता है? तो मैग्नीशियम हो जाएगा सर। ठीक है, आपको पता होगा क्लोरोफिल के कारण पत्ती हरी होती है और क्लोरोफिल में क्या होता है सर, मैग्नीशियम होता है, जिसके कारण ऐसा हो पाता है। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे कि वातावरण में सर्वाधिक प्रचुर गैस है। ठीक है, वातावरण में सर्वाधिक प्रचुर गैस है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट है सर, आपको पता होगा। नेक्स्ट है यहाँ पे कि अधातुएं सामान्यतः विद्युत की कुचालक होती हैं, बिल्कुल होती है, परंतु ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है। ग्रेफाइट विद्युत का क्या है सर, सुचालक है, क्यों कि, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें शिथिलतः बद्ध इलेक्ट्रॉन होते हैं जिसके कारण ऐसा हो पाता है। नेक्स्ट है कि इंसुलिन उत्पादित होता है। ठीक है, इंसुलिन उत्पादित होता है सर पेनक्रियाज अग्नाशय के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का काम करता है? तो भारी जल। ठीक है, जिसका फॉर्मूला की बात करें सर तो D T D two O हो जाता है, और इसका सर एटॉमिक मास की बात मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला की सॉरी मॉलिक्यूलर मास की बात करें तो वो ट्वेंटी होता है। ठीक है, और अगर सीधे जल की पूछा जाए तो वो अठारह होता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे कि मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है, तो अधिवृक्क ग्रंथि से, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कंप्यूटर में वायरस संबंधित है, तो कंप्यूटर में जो वायरस है वो संबंधित है सर प्रोग्राम से। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे, नेक्स्ट है जो कि लास्ट है सर यहाँ पे सेवेंटी सिक्स है, मनुष्य के शरीर में पैरों की हड्डियाँ है, तो मनुष्य के शरीर में पैरों की हड्डियाँ है सर फिबुला एवं टिबिया, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो I hope इस वीडियो को आप एंजॉय किए होंगे। इस वीडियो को सर अगर आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को फॉर मोर वीडियोज सर हमारे ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने के लिए चैनल को सर सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़ना आ, जुड़िए। और क्या कहते हैं सर, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम का लिंक कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से ज्वाइन करके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं सर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सर हम लोग मैथ या रीजनिंग के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।